भारती साच अधनियम के धाराच चौदा की धाराच चौदा यह कहता है सरीर या मन की दसा को दो तीजों की बात करता है सरीर या मन की दसा को या सारीरिक संवेदना को दर्सित करने वाले तथ्य है तो वो तथ्य कहते आने जाएंगे सुसंगत माने जाएंगे आये दोस्तों थोड़ा को elaborate करते हैं धारा 14 इस सिद्धान्त पराधारित है कि वह तत्य जो पहला मानसिक तत्य को दर्थित करते हैं सारिक दसा को दर्थित करते हैं किसी भावना को दर्थित करते हैं वह क्या है सुसंगत तत्य तीन चीज़े हैं फ्रेंड पहला मानसिक दसा दुसरा सारिक दसा दुसरा त्फिल इंग्यानी भावना वह तत्थ संगत हैं यह धारा उन तत्थों को सुसंगत बनाती है जो तत्थ सारिक या मानसिक दसाओं को प्रकट करते हैं सरीर की दसा इसका तातपर है स्वस्थ होना बीमार होना अपाहिज होना या अन्य कोई सारिक विकृति या घायल होना यह सब क्या कही जाएंगी सारिक दसाओं बीमा के मामले में ब्यक्ति का स्वस्थ होना संगत अच्छ है बिस दिये जाने के संबंध में बिस दिये जाने से पले स्वास्थ की दसा संगत अच्छ है यदि किसी ब्यक्ति को मारा पीटा जाता है तो उस ब्यक्ति का घायल होना संगत अच्छ है जो मारपीट की घटना को प्रमारीद करता है क्योंकि यदि कोई ब्यक्ति घायल नहीं होता तो मारपीट की घटना जूटी होगी दोस्तों यह रही आपकी सरीट की दसा अब बात करते हैं मानसिक दसा की मानसिक दसा इसके अंतरगत आसय, ज्यान, सद्भाव, उपेच्छा, उतावलापन, वयमनस्च, सदिच्छा को दर्शित करने वाले तर्शंगत हैं यदि ऐसे तत्व मानसिक हैं जो मन की दसा या प्राधिक मनसिती को दर्शाते हैं आप्राधिक मामलों में आसय का तत्व महत्वप्रण होता है यदि ए इस बात का आरोप है कि उसने बी पर गोली चला कर उसे घहल किया है यह तत्थ की मारने से पहले ए ने कई बार कहा था कि मैं तुम्हें देख लूँगा तो यह तत्थ उसके आसय को दर्शित करने वाले होने की कार सुषउगत माना जाएगा ज्यान ज्यान का तत्थ भी महारत्वप्रण होता है जब अभिक्त को यह ज्यात है कि चोरी क आमाल उसके घर में रखा है तो उसका दाई तो बढ़ जाता है और ज्यान का अतत्य स्वंगत हो जाता है यह परिस बात कारोप है कि वह नकली सिक्के का कारोबार करता है यह अतत्य कि उसके पास नकली सिक्के थे जिसे वह जानता था और उसके कबजे से सिक्के बरामद हुए तो ए नकली सिक्के रखने के अपराद का दोसी होगा बात करते हैं दोस्तों सद्भाव या दुर्भाव की सद्भाव का अताथ पर अच्छी भावना से है यदि कोई चिकित्सक किसी मरीज का इलाज सद्भावना पुर्वक अपनी पूरी योग्यता चमता से करता है लेकिन मरीज मर जाता है तो सद्भावना का साथ संगत अच्छोगा यक्स जो एक सुरच्छा अधिकारी है अंदोलन कारी भीड पर गोली का अधिश चलाने का अधिश देता है यह तत्थ कि उसने अधा अधिश सद्भावना पुर्वक दिया था संगत अब बात करते हैं दोस्तों उपेच्छा या उत्योलेपन की कि उपेच्छा थे तात पर यह कि जब किसी ब्यक्ति सी कोई कारें ना करने के लिए कहा जाए और वह बार बार वही कारें दूराता है तो यह उपेच्छा है दोस्तों अब जैसे की पत्नी द्वारा बार बार मांग के जाने के बावजूद आँश्यक्ट शामग्रियों को ना लाना उपेच्छा है जो सब्दों द्वारा भी हो सकती है या चरण द्वारा भी हो सकती है आगे बढ़ते हैं दोस्तों यह किसी ब्यक्ति ने हिंसक बात करेंगे दोस्तों लापरवाही उपेच्छा और लापरवाही एक समान है लेकिन दोनों में अंतर है लापरवाही यह है कि किसी बात पर ध्यान नहीं देना जैसे यातायाद के नियमों का प्रमुख्णियम है कि थड़क पर ति ब्रगती से गाड़ी ने चलाएं लेकिन लापरवाही वसलोक्ती ब्रगती से गड़ियां चलाते हैं बिजली वहाग के कर्मचारियों द्वारा खंभे में लटकते हुए बिजली के अतारों को सही धंक से ना जोड़ना या खुला छोड़ देना लापरवाही का प्रमान है और यह दुरघटना होती है तो बिजली पर नाम सेल्स के मामले में एक व्यक्ति के लिए इस बात पर मुकदमाला किया गया उसके बेटे ने लापरवाही से बार बार एयर गर्ण चलाया इसे पर उसी घायल हो गया आगे बढ़ेंगे दोस्तों उतावलापन उतावलेपन का साथ सुंगत अच्छ है जब कोई ब्य गटना इस्थल से या किसी अन स्थान से उतावलेपन में भागता है अथवा कि दूसरे ब्यक्ति को खाने की कोई चीज़ दियने के लिए उतावलापन दिखाता है तो गटना घटित हो जाने के बाद उसका उतावलापन सुसंगत तो बात करेंगे दोस्तों आपकर दुर कि दुरभावना की कि दुर्भावनाधब्र को इसके के लिए रखता है कि यह को सब्सक्राइब ह से तथे तो यह चौ्छी है वाइक के दाइत भाय लवस्था में है तो से देखकर दयाका भाव उत्पन्न होना संवेदना है किसी भूखे को उस पर देखकर उस पर दयाका भाव संवेदना है यात्रा करते समें ट्रेनों बसों में महिला को खड़ी देखकर उसके लिए सीट छोड़ देना संवेदना को दर्थाता है ऐसे तच्छों को साबिद करने के लिए परिस्रीजन साथ्षों का तहरा लेना पड़ता है धारा चौद्र का इस पश्ट्री कर पहला मस्तिस्क की सु जादित विसे और मांतिक स्थी में संबंद होना चाहिए इस प्रष्टी करन तू देखते हैं दोस्तों किसी अपराद के अभ्यूक्त व्यक्त के विचारण में उस अभ्यूक्त द्वारा पहले अपराद किया जाना सुवंगत त्थ्य है जिसके आधार पर दंड की मात्रा में बृद्धी की जाती है थैंक यू दोस्तों